नमस्कार मैं हुश्वेता जाओ और आप देख रहे हैं आज तक 12 जोतिरलिंगों में से एक सोमना जोतिरलिंग और उससे महस 5 किलोमिटर की दूरी परिस्थित वो पवित्रधाम जो सुनाता है कहानी भगवान कृष्ण के अंतिम्दिनों की वो पावन स्थान जहां जहां कृष्ण को लगा पाण जहां हरी दिली अंतिम्द सास जहां नटवर में त्यागा तंतार भाल का तीर्थ है वो पवित्रधाम द्वापर्युक के सबसे बड़े नायक संसार को गीता का ज्यान और जीवन का सत्य बताने वाले भगवान श्रीक्रिष्ण और उनके आखरी लंहों की गवाई देता ये भाल का तीर्थ वो पावन स्थान जहां स्रिष्ठी के पालनहार नित्यागा अपना शरीर। ने भेट दिया था और उनके सामने ही स्थापित है उस बहलिय की हाथ जोड़े शमा मांगति प्रदिमा जो कृष्ण पर वान चला कर पच्चता रहा था। इस हालत में ही भगवान कृष्ण भालका से थोड़ी दूर पर इस्थिप हिरण नदी के किनारे पहुचे। हिरण नदी सोमनात से महस तेर किलोमीटर की दूरी पर है। कहा जाता है कि उसी जगह पर भगवान पंचितत्त में ही विलीन हो गए। वही से भगवान सीधे बैकुंठ धाम चले गए। लेकिन हिरण नदी के किनारे आज भी भगवान के चर्णों के निशान मौजूद हैं और जो दुनिया भर में देहुत सर्ग तीर्थ के नाम से मशूर है। महा भारत के महनाय कृष्ण गीता के रचिता कृष्ण लेकिन उस भगवान श्री कृष्ण के देहत्याग की कारण बना एक बहेलिया। क्या है इस बहेलिय की कहानी आईए आपको बताते हैं। महा भारत के महानायक विष्ण के संपूर्ण अव्तार कृष्ण लेकिन एक बहेलिया का विश्पाण। बन गया कृष्ण के देहत्याग का कारण। सुलहो कला में माहिर क्रिष्ण, चक्र सुदर्शंधारी क्रिष्ण, संसार के सबसे बड़े युद्ध, महा भारत के महानायक क्रिष्ण, गीता के रचीता क्रिष्ण। लेकिन उस भगवान क्रिष्ण की मौत का कारण बना एक पहेलिया। दुनिया का स्तरुष्ण धनुर्धर अर्जुन, जिस क्रिष्ण का सिष्ष्ण था, उसी क्रिष्ण को मामुली धनुई वाले एक पहेलिये ने मौत की नीन सुला दी। पौरानी कथा के नुसार, भगवान एक बार जंगल में पीपल के एक पेड़ के नीचे लेटे हुए थे, तभी जहरा नाम के एक बहेलिये की नजर उनके पैरों पर पड़ी। भगवान के पैर की चमक देखकर उसे लगा कि ये जरूर कोई हिरन है। उसने भगवान से माफी मांगने शुरू कर दी। लेकिन कहते हैं कि तब भगवान ने उसे पिछले जन्म की एक दास्ता सुनाई। कहते हैं कि तरेता युग में भगवान राम ने महाबली बाली को पेड़ की ओट में छुपकर मारा था। बाली को ये वर्दान था कि जो भी उससे सामने आकर युद्ध लड़ेगा उसका आधा बल बाली में आ जाएगा। इसी वज़ा से भगवान को छुपकर तीर चलाना पड़ा। बाली ये देखकर दंग था कि जिसे संसार मर्यादा पुर्शोत्तम मानता है। उसी ने एक शिकारी की तरह छुपकर उन पर वार किया। भगवान तो भगवान ठहरे। वो बाली की पीडा समझ गये। और उन्होंने बाली को वर्दान दिया कि अगले जन्म में वो बहेलिया का जन्म लेगा। और उसके वाण से मरकर भगवान अपनी करनी का प्राश्चित करेंगे। लेकिन बाली और शुग्रिव अनर भाई थे और राजा थे लेकिन दोनों आपस आपस में लड़ रहे थे। तो राम जी ने शुग्रिव का मदद लेकर बाली को पेड़ के पीछे छिपकर से बीना कारण मारा। वे बीना करण मारा हुआ बाली कृष्णा उतार में जरा नाम का शिकारी बना। और भगवान कृष्ण जहां पैड के नीचे सोय है वो पैड है सामने इस पैड के नीचे सोय थे पैर पे पैर रखकर तो भगवान के पाउं में सोला पदमचीन होते हैं जो शिकारी को लगा के जंगल के अंदर कोई हिरन बेठा है उसने तीर छोड़ा वो तीर किस्ट परमात्मा को यहां लगा भगवान ने अपना वचन निभाया और जिस जगह उन्होंने सारी नर लीला करने के बाद देह छोड़ा वो जगह अब एक तीर्थ स्थल बन चुका है ध्रुव जोशी भाल का तीर्थ आज तक परिवार संग लीला धर के दर्शन और कानहा के भक्तों को भगवान के इस रूप के दर्शनों का सौभागे प्राफ्त होता है नंद गाउं में जहां माता यशोदा नंद बाबा भाई बल राम और राधा रानी संग विराश्ते हैं भगवान श्री क्रिश्न साड़े 5,000 साल पुराने इस मंदर में कानहा के दुरलव रूप के दर्शन करने न केवल शद धालू बलकि साधु सन्यासी भी दूर दूर से यहां पहुशते हैं और इस पूरे वातावरण को पवित्र करती मुरली की बुद्रतान जो युगो युगों से विश्वास दिलाती आ रही है कि आज भी अपने ब्रिज में वास करते हैं भगवान श्री क्रिश्न तभी तो क्या साधु क्या संद और क्या क्रिश्न के भग कोई भी इस दुन के सम्मोहन से मुट्थ नहीं होना चाहता बलकि सब रम जाना चाहते हैं श्री क्रिश्न की उस जाओं में जो मिलती है नंदगाओं में श्री क्रिश्न की जन्मस्थली मत्वरा से लगभग 50 किलो मीटर दूर है नंदगाओं जिसका नामकरण हुआ बाबा नंद के नाम है गंस की आसुरी शक्नियों से बचाने की